नमस्कार, मैं हूं भारत और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम शख्सियत से रूबरू। आज एक ऐसी शख्सियत, भले ही माँ बाप बच्चे को जन्म दे दे, उसे चलना सिखा दे, लेकिन समाज में जो जीना सिखाता है उसका एक दर्जा अलग होता है। और अगर हम बात करते हैं पुलिसिंग सेवा की या पुलिसिंग की, लेकिन जो शुरुआत होती है जहां हम पुलिसिंग को बेहतर समझ सकते हैं, जीवन जीने का तरीका सीख सकते हैं, लोगों की मदद करने का तरीका सीख सकते हैं, और जो कहते हैं कि पुलिस विभाग में जो जनसेवा का जो भाव आता है उसकी शुरुआत जहां से होती है, वो शख्सियत आज हमारे साथ है। हमारे साथ मौजूद है आज के कार्यक्रम में हमारी खास शख्सियत Indore आरआई जय सिंह तोमर जी। सर, बहुत बहुत धन्यवाद हमारा इस शो पर आप आए हैं।
नमस्कार।
सर, जैसा कि मैंने कहा कि एक माँ जब बच्चे को जन्म देती है, एक गुरु जब वो स्कूल जाता है कुछ सीखता है, और फिर जब वो अपने जिंदगी के पड़ाव में शुरुआत करता है तो पुलिसिंग का एक पड़ाव होता है, और उस पुलिसिंग के पड़ाव में सबसे पहले उसका जो सामना होता है वो एक आरआई से होता है। क्या कहेंगे सर?
बेसिकली जब कोई भी ट्रेनिंग के लिए आता है या नया रिक्रूटमेंट होता है तो उसका सबसे पहला जो पाला पड़ता है वो ज़िले के रक्षित निरीक्षक से पड़ता है, क्योंकि वही उसको ज्वाइन करवाता है और ज्वाइन करवाने के साथ साथ में वही उससे काम लेता है। तो सबसे पहला पाला तो रक्षित निरीक्षक से ही पड़ता है रिक्रूटमेंट का।
सर, एक बड़ी जिम्मेदारी होती है आपके पास, और खासकर अगर हम Indore की बात करें तो Indore एक आर्थिक रूप से भी राजधानी है Madhya Pradesh की, और कहा जाता है कि Indore समुंदर है। अगर कोई कंकर समुंदर में गिरता है तो उसकी लहरें काफी दूर से तक जाती है, तो वो Indore का भाव होता है। एक बड़ी जिम्मेदारी होती है सर आपकी। जब शुरुआत हुई, हमने देखा था कि उस समय विधानसभा चुनाव थे, जब आपको एक बड़ी जिम्मेदारी दी गई थी, फिर उसके बाद आपके पास 2019 लोकसभा चुनाव, फिर उसके बाद में ये Corona महामारी, एक बड़ी जिम्मेदारियों के साथ आपने यहाँ की शुरुआत की थी।
बिल्कुल सही है। अब जब मैं 20 जून 2018 को ज्वाइन किया, उसके बाद विधानसभा चुनाव थे 2018 में, 19 में आपका लोकसभा चुनाव, साथ ही साथ 2020 और 21 से आप कोविड देख रहे हैं। तो जब हम यहाँ पर ज्वाइन किए तो पहला जो उद्देश्य मैं जो पुलिस लाइन में लेकर आया था, मेरा सोचना ये था कि जब हम आर्मी कैंपस में कहीं जाते हैं तो आर्मी का जो डिसिप्लिन देखते हैं, उनका जो रहन सहन देखते हैं, उनके जो परिसर हैं उनको जब देखते हैं तो हमको बहुत अच्छा लगता है। तो क्यों ना हम पुलिस लाइन को इस तर्ज पे तैयार करें कि लोग बाग उसको देखने के लिए आएँ, उसको सराहें और अन्य जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो भी उस रूल्स को फॉलो करें, जिससे वहाँ भी एक जो पुलिस लाइन का जो परिसर है वो अच्छा हो सके। तो इस उद्देश्य को लेकर के हमने शुरुआत की थी और आज आपके सामने है सब कुछ।
हाँ सर, अगर हम बात करें तो खास तौर पर एक बड़ी जिम्मेदारी, जैसे आप मैंने पहले भी कहा है सर, जब ये शुरुआत हुई थी Corona की, खास तौर पर विधानसभा लोकसभा चुनाव में तो एक जनरली हर आरआई को एक पूरा पूरा फोर्स देना पड़ता है। बाहर से हमारी कई रेजिमेंट्स इस चुनाव को कराने आती है, उनकी रहने की, खाने की, हर वो चीज़ों की जो है वो व्यवस्था एक आरआई के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी होती है। तो सर शुरुआत में जब Corona की शुरुआत हुई थी तो एक बड़ा पैनिक वाली स्थिति थी, और क्योंकि आपके पास पूरे Indore संभाग, Indore ज़िले की हम बात करें तो आपके पास जिम्मेदारी थी Indore ज़िले में कि पुलिसकर्मियों जहां अपनी सेवाएं दे रहे थे लेकिन उनके परिवार का आप ध्यान रख रहे थे।
हमने क्या है कि शुरुआत में जब कोविड जब चीन में चल रहा था, उस समय वो वीडियो जो नेशनल जो News Channel हैं, आपके जो चैनल्स हैं, उनमें देखे थे कि बहुत ज़्यादा पैनिक स्थितियां निर्मित हो रही हैं।
जी। जी।
तो मेरे द्वारा एक छोटा सा अनुमान ये लगाया गया था कि निश्चित रूप से यहाँ भी ऐसी परिस्थितियाँ निकट भविष्य में निर्मित होंगी। तो शुरुआत में हमें इस कोविड के बारे में कुछ नहीं पता था, हमें ना पीपी किट के बारे में पता था, ना हमको सैनिटाइजर के बारे में पता था। मास्क तो आप देखेंगे कि अगर कोई व्यक्ति अगर 2018 से पूर्व अगर कोई मास्क लगाए मिल जाता था तो पुलिस उसको रोक करके, आज की स्थितियां अलग हैं, आज बिना मास्क के अगर कोई व्यक्ति मिलता है तो हम उसको रोकते हैं, लेकिन 2018 से पूर्व में आप देखेंगे तो उन लोगों को रोका जाता था जो शहर में मास्क लगा करके निकलते हैं, भाई क्यों लगाए हुए, अपराधी तो नहीं, कहीं चैन स्नेचर तो नहीं है या कोई चोर चक्का तो नहीं है, तो उन लोगों को रोका जाता था।
जी
तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए नई थी, चाहे वो पीपी किट हो, चाहे हैंड सैनिटाइजर हो। तो जब हम चाइना की जो स्थिति देख रहे थे तो हम देख रहे थे कोई वाइट वाइट शर्ट टाइप का कुछ ड्रेसेस टाइप की लोग डॉक्टर हैं या पुलिसकर्मी हैं वो पहने घूम रहे हैं।
जी।
तो हमारे द्वारा तत्काल उसको डॉक्टर हमारे यहाँ एक दिनेश आचार्य हैं यूनिट हॉस्पिटल में, उनको बुला करके मैंने उस संबंध में चर्चा की।
जी
तो उनके द्वारा बताया गया कि सर अगर ऐसा जो ड्रेस पीपी किट क्या है, मैंने उनसे पूछा, तो उनके द्वारा बताया गया पीपी किट सर क्या है कि अगर हम पहन लेते हैं तो उसके बाद बाहर का जो कोई भी वायरस वगैरह है वो हमारे शरीर के किसी भी भाग को टच नहीं कर पाता है। तो मैंने उनसे पूछा क्या ये संभव है कि अगर हम बरसाती इसमें यूज करें, क्योंकि पीपी किट तो उस समय थी नहीं।
जी।
तो उन्होंने कहा बिल्कुल सर वो काम कर सकती हैं। तो हमने अपने जवानों के लिए बरसाती पीपी किट के रूप में यूज किया। फिर हमने उनसे चर्चा की कि भाई ये आपका जो हैंड सैनिटाइजर है तो ये क्या है, तो फिर उनके द्वारा हमको बताया गया कि हैंड सैनिटाइजर ये है कि अगर वायरस आपके किसी शरीर के किसी भाग पर है, अगर आप उसको सैनिटाइज कर लेते हैं तो वायरस वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। तो बनता कैसे है, फिर WHO का फॉर्मूला देखा गया, उस फॉर्मूले के आधार पर हमारे द्वारा अल्कोहल बुलाया गया, ग्लिसरीन बुलाया गया, उसमें जो सामान लगने वाला है वो बुलाया गया, और फिर ऐसे करके अपने जो नए जो रिक्रूट्स थे उनको बुला करके उनसे इस हैंड सैनिटाइजर को तैयार कराया गया और वो हमारे जवानों को उपलब्ध कराया गया।
जी।
तीसरा जो बड़ा चैलेंज था वो मास्क का था।
जी।
तो मास्क का था वो बड़ा चैलेंज था क्योंकि हमारे पास लगभग 5300 जवान हैं और 5300 जवानों के साथ साथ SF की भी कुछ कंपनियां हैं, लगभग 6000 के समथिंग टोटल फोर्स है। अब 6000 लोगों को अगर आप मास्क उपलब्ध करा रहे हो तो दो दो मास्क भी देंगे तो 12,000 के समथिंग होते हैं। फिर हमारे द्वारा जो हमारी नवारक्षक महिलाएं हैं उनको धन्यवाद देना चाहूँगा, उनके द्वारा रात दिन मेहनत करके सिलाई मशीनें लगा करके मास्क तैयार किए गए।
जी।
इस तरीके से शुरुआत ये थी।
सर, एक हमने एक सुना है पुलिसिंग में आपके लिए कि हालांकि जैसा हम कह रहे हैं कि आपको पूरे फोर्स के खाने का, रुकने का इंतजाम कराना पड़ता था। एक वक्त ऐसा आया था सर कि काफ़ी सालों बाद पुलिस ये कहती थी कि यार हमें खाना बहुत अच्छा मिला है, मतलब जो आपने सुविधा कराई थी, जो खाना वहाँ पर मिला था, वाटर की आपने जो व्यवस्था कराई थी, आरओ का पानी पुलिस तक पहुँचाना क्योंकि जवान उस समय ड्यूटी कर रहे हैं, और ये सब चीज़, तो ये कैसे सर एकदम पूरा बना था कि हम बेहतर खाना दे सकते हैं क्योंकि पुलिस शायद स्वस्थ होगी तो जनता को भी।
मूलतः क्या है कि व्यक्ति किसी भी जब वो पद पर होता है तो उसके उद्देश्य फिक्स रहना चाहिए। जब मैं इस पद पर ज्वाइन किया, सूबेदार पद पर, तो मेरा उद्देश्य था कि पुलिस विभाग में मेरा मानना भी ऐसा है कि आरआई की दो महत्वपूर्ण काम है, एक तो पुलिस का अनुशासन अच्छा बना रहे और हम कितना पुलिस का वेलफेयर करते हैं वो मायने रखता है।
जी। जी।
तो वेलफेयर के मार्फत मैंने सोचा था कि हम कर्मचारियों को जो खाना उपलब्ध करा रहे हैं, जो मैंने डिस्ट्रिक्ट लेवल पर देखा है, केवल हम लोग पूड़ी और सब्जी ये उपलब्ध कराते हैं जनरली, लेकिन हमारे यहाँ एक पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज है, मैंने वहाँ समन्वय करा और वहाँ पे समन्वय करने के बाद पाया कि अगर हम वहाँ खाना बनवाते हैं तो जो रिक्रूट नए जो हमारे यहाँ ड्यूटी के लिए आते हैं, जब ड्यूटी के लिए वो आते हैं तो पीटीएस की जो लेबर है, जो खाना उनका बनाती है, वो पूरी की पूरी लेबर फ्री हो जाती है।
जी। जी।
तो जब ये जवान इधर ड्यूटी के लिए आते थे तो वो लेबर पूरी फ्री हो जाती थी, फिर हम उस लेबर से खाना बनाते थे, उससे कॉस्ट भी कम आती थी और बेहतर खाना हमको मिल पाता था।
तो ये तो वाकई ही एक बड़ी जिम्मेदारी है पुलिसिंग के लिए, और पुलिस पूरा पूरा परिवार से लेकर हर वो जवान एक आरआई की बड़ी जिम्मेदारी होती है। लेकिन सर हमने देखा था कि जो दूसरा फेस इस Corona काल का था, जहां अस्पतालों के लिए हर कोई, मतलब चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो या फिर पुलिस से हो, खुद डॉक्टर भी अपने परिजनों के लिए अस्पतालों के चक्कर काट रहे थे। अच्छे अच्छे लोगों को ये ईश्वर ने शायद दिखा दिया था कि उसकी शक्ति के आगे कुछ नहीं है।
ऐसा समय था सर पैनिक वाला, तो कैसे देखा गया कि एक पुलिस हॉस्पिटल की जो शुरुआत की गई थी आपके द्वारा?
देखिए, अगर हम किसी जॉब में बिलीव करते हैं तो सबसे पहले हमारी दूरदर्शिता क्या है वो मायने रखती है। जैसा मैंने आपको पूर्व में बताया कि जब चाइना में जब ये संक्रमण फैला था, उससे सीख लेकर के हमने पीपी किट और अपने यहाँ पे मास्क और सैनिटाइजर, ये जब नए होते थे तब हम बना चुके थे और अपने कर्मचारियों को डिप्लॉय कर चुके थे। इसी मार्फत मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा हॉस्पिटलों में पैनिक हो रहा है, तो हमारे यहाँ एक यूनिट हॉस्पिटल है, हमारे डीआईजी साहब और आईजी साहब द्वारा निर्देशित किया गया कि क्यों ना अपन इसको ऑक्सीजन बेड यहाँ पर उपलब्ध कराएं। तो हमारी टीम ने मात्र 48 आवर्स में वहाँ पर एक 16 बेड ऑक्सीजन वाले और लगभग 24 बेड विदाउट ऑक्सीजन, लगभग 40 बेड का पुलिस हॉस्पिटल शुरू कर दिया था। तो उससे सबसे अच्छी बात ये हो रही थी कि उस समय जो पुलिस कर्मचारी हो या सिविलियंस हो, उसके सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि अगर मुझे कोविड हुआ है तो मैं कहाँ जाऊँ। जहाँ भी आप जा रहे हो वहाँ भरा हॉस्पिटल है, डॉक्टर आपको मिल नहीं रहे हैं। तो उस समय अगर कोई पुलिसकर्मी अगर बीमार पड़ता था तो उसे कम से कम ये तो पता था कि मैं यूनिट हॉस्पिटल जा सकता हूँ, वहाँ दिखा सकता हूँ। तो जैसे ही वो यूनिट हॉस्पिटल आते थे तो उनका वहाँ प्राथमिक इलाज किया जाता था। अगर उनको लगता है कि ज़्यादा बीमार नहीं है या स्थिति सीरियस नहीं है तो उनको वहीं भर्ती किया जाता था, ऑक्सीजन दी जाती थी। और गंभीर जब स्थितियां निर्मित होती थी, जब तक हमारे पास इतना टाइम रहता था कि हम हॉस्पिटल से समन्वय करके उनको वहाँ शिफ्ट कर।
सर काफ़ी कम समय में इसकी हॉस्पिटल को तैयार किया गया था, मतलब ये भी एक अलग चैलेंजिंग था कि वहाँ पे ऑक्सीजन के लिए पाइपलाइन डालना, हॉस्पिटल का रूप उसे देना, व्यक्ति जो मरीज है या उसके परिजनों के रुकने की व्यवस्था, मरीजों को प्रॉपर बेड, टॉयलेट, ये सब तमाम जो व्यवस्थाएं थी वो चंद दिनों के अंदर तैयार की गई थी।
ये मात्र 48 आवर्स में रात दिन, मतलब हमने 4 बाथरूम, 4 लेट तैयार किए, 3 बाढ़ तैयार किए, पूरे ऑक्सीजन की जो सप्लाई थी वो की गई वहाँ पर। जितना बेहतरीन से बेहतरीन जो सुविधाएं हैं वो हमारे पुलिस कर्मचारी अगर पीड़ित होते हैं उनको मिल सकें, इसका भरसक प्रयास किया गया था।
सर आपके नाम के साथ ही जुड़ी एक जरूरी जानकारी है, शायद वो मैं पर्सनल जाऊंगा आपसे थोड़ा सा पूछना चाहूंगा, दर्शक भी चाहते हैं। बेसिकली तोमर जो होते हैं सर, वो एक ये कहा जाता है कि जो भिंड और मुरैना के निवासी है वो थोड़े से गर्म स्वभाव के होते हैं, और एक लेकिन आपका एक कूल नेचर कहीं ना कहीं, ये कैसा परिवर्तन है सर कि आपका बिल्कुल एक स्वभाव ऐसा है कि बिल्कुल कूल भी है और एक सबसे समावेश, आप बहुत जल्दी दोस्ती कर लेते हैं।
क्या होता है कि ये जो आपने कहा भिंड मुरैना, भिंड मुरैना में ज़्यादातर जो लोग हैं वो थोड़े गर्म मिजाज के होते हैं, ये सही है। लेकिन आपका डिपेंड करता है कि आपकी परवरिश किस माहौल में हुई है। मेरे जो फादर्स हैं वो चिकित्सक रहे हैं और मेरे बड़े भाई वगैरह टीचर हैं, तो पूरा का पूरा जो माहौल रहा है वो एक शिक्षित परिवार से रहा हूँ मैं। और साथ ही साथ हम पे अगर गर्म अगर हम हो जाते थे तो हमारे माँ बाप मतलब हम डबल गर्म होकर के हमको थोड़ा कूल कर देते थे। तो उस तरीके से जब परवरिश हुई है तो बिल्कुल वैसे ही हो गए हैं।
सर प्रवेश की बात की, हालांकि कहावत है कि अगर आदमी मुरैना से है तो कहीं आर्मी में होगा, अगर आदमी मुरैना से है तो पुलिस में होगा। आपने भी सर ये सोचा था कि आप मुरैना से हैं तो मुझे कोई सिविल अगर सर्विस में जाना है तो वो पुलिस में ही जाना है?
एक फैक्ट बात आपको ये बताना चाहूँगा, अगर आप मुरैना से हैं और अगर आपका बच्चा अगर पुलिस में है या फौज में है तो निश्चित रूप से उसके पिता को बहुत ज़्यादा सम्मान मिलेगा। वनस्पति आप किसी सिविल जॉब में हैं, भले ही आप डॉक्टर हैं या किसी भी जॉब में हैं, आपको मतलब इतना सम्मान नहीं देंगे वहाँ के लोग जितना फौज और आर्मी या पुलिस के लोगों को दिया जाता है।
सर सर्विसेज में तो बहुत सारी चीज़ें थी, आप थाना प्रभारी भी बन सकते थे, डीएसपी लेवल पे भी जा सकते थे, लेकिन एक आरआई का ही आपने क्यों सोचा कि मैं सूबेदार और एक आरआई ही बनूंगा?
हाँ, बेसिकली क्या है कि मैं इससे पूर्व में टीचर रहा हूँ और मैं एक स्कूल मैं उस स्कूल का प्रिंसिपल भी रहा हूँ, तो ये मैनेजमेंट से संबंधित काम है। तो मेरे जो नाना जी थे वो भी पुलिस में रहे हैं, तो उनने मुझे बोला था, मोटिवेट किया था कि बेटा अगर पुलिस में आपको जाना है तो आप सूबेदार कैडर ही चुनना, जिससे आपको पुलिस कर्मचारियों की सेवा करने का आपको बेहतर मौका मिलेगा। या जो इंस्पेक्टर जो कैडर है, जो निरीक्षक कैडर, जो टीआई कैडर आप लोग बोल रहे हैं, सब इंस्पेक्टर कैडर, ये जनता की सेवा के लिए है, लेकिन पुलिस की सेवा करने के लिए कोई व्यक्ति होना चाहिए। इस तारतम्य में मैंने इस सूबेदार कैडर को चुना है।
सर आपकी सेवाएं भी देखी है और आपके कार्यकाल में कुछ ऐसे काम भी देखे हैं जो शायद हम आज Indore पुलिस डीआरपी लाइन की अगर बात कर ले तो जब 2000 वर्ष 18 में जब शुरुआत की गई थी तो शायद ये कहा जाता था कि वहाँ की स्थितियाँ जो थी वो काफ़ी अस्त व्यस्त, काफ़ी दयनीय थी, स्वच्छता नहीं थी, प्रॉपर व्यवस्थाएं नहीं थी। सर ये बदलाव कैसे लाया गया पूरा?
बेसिकली मैंने आपको बताया कि दो ही उद्देश्य हैं मेरे, या तो पुलिस कर्मचारियों का बेस्ट डिसिप्लिन बना रहे और उनके वेलफेयर के लिए बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएं। तो इस तारतम्य में जब मैं यहाँ ज्वाइन किया तो फंड की बहुत ज़्यादा कमी थी। इस संबंध में मैं अपने जो यहाँ की जो राजनीति है, जो इस राजनीति में विधायक जी हैं, मंत्री जी हैं, उनका भी धन्यवाद करना चाहूँगा और नगर निगम का बेसिकली धन्यवाद करना चाहूँगा। उनसे समन्वय करने के बाद, उनसे बातचीत करने के बाद मैंने जिन जिन कामों के लिए उनसे अनुरोध किया वो सारे काम उनके द्वारा कराए गए। चाहे वो पुलिस रोड्स हों, चाहे स्ट्रीट लाइट्स हों, चाहे हाई मास्क लाइट्स हों, चाहे पार्किंग हो, चाहे पुलिस गार्डन्स हो, चाहे पुलिस के मंदिर हों, चाहे एनजीओ मेस हो, चाहे पुलिस हॉस्पिटल हो, या वाहनों के रखने के लिए सेट्स हों, या कर्मचारियों के रोल कॉल के लिए सेट्स हों, सारी व्यवस्थाएं नगर निगम, विधायक निधि और हमारे जो पुलिस मुख्यालय के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उनके द्वारा भी समय समय पर जितना बजट की डिमांड की गई उनके द्वारा उपलब्ध कराया गया, तब हम इसको मूर्त रूप दे पाए हैं।
सर, मूल रूप तो आपने बीआरपी लाइन को दे दिया, लेकिन थाने पर अगर हम बात करें जो शिष्टाचार, जो पुलिस का एक भाव होना चाहिए, जनता के बीच समावेश होना चाहिए। हम ये नहीं कहते हैं कि पांचों उंगलियां एक जैसी होती है, लेकिन कहीं ना कहीं एक पुलिस का जब सामना किसी आम व्यक्ति से होता है तो वो हमेशा अपने आप को डरा महसूस करता है। ऐसा क्यों?
ये आपका बिल्कुल कहना सही है कि जो सामान्य जो व्यक्ति है वो हमेशा और हमेशा पुलिस से डरा हुआ रहता है। कारण ये उसकी अभी मनोवृत्ति है। अभी हम लोगों को जो आज़ाद हुए लगभग आपका 70-75वां अपन ने अभी मनाया है, 75 साल के समथिंग हुए हैं। और ये 75 जो साल हैं ये ज़्यादा नहीं है किसी भी देश को बनने के लिए। बेसिकली हमारे यहाँ पे क्या है कि अंग्रेज़ों का राज रहा है और अंग्रेज़ों की जो पुलिस थी वो क्रूर पुलिस थी। तो अभी भी माहौल वैसा ही बना हुआ है। निश्चित रूप से इसमें धीरे धीरे सुधार आएगा और बहुत कुछ सुधार आया भी है। हम कुछ ही समय में देखेंगे कि ये प्रवृत्ति बिल्कुल बदल जाएगी। इस तारतम्य में वरिष्ठ अधिकारियों के द्वारा अभी सामुदायिक पुलिसिंग चलाई जा रही है। पुलिस एसपीसी एक योजना है जिसमें स्टूडेंट पुलिस कैडेट जो बच्चे अभी नए आ रहे हैं उनको पुलिस से फैमिलियर कराया जा रहा है। ये निश्चित रूप से ये जो पुलिस के प्रति जो मनोविचार हैं लोगों के वो बदलेंगे।
वाकई सर, हमने देखा कि Corona काल में भी काफी मानवता भरा पुलिस का चेहरा था, चाहे वो भोजन की व्यवस्था हो या प्रवासी मजदूरों को अपने घर पहुंचाने का दायित्व हो। पुलिसकर्मी सड़कों पर बाहर रहकर अपनी सेवाएं देते रहे। वो अपने परिवार की चिंता ना करते हुए अपनी जान को उन्होंने जोखिम में डाला। और किसी ने शायद, हमने सुना था सर, कहा जो एक शब्द था पवन जैन जो डीजी है कि मैं, किसी ने कहा सो गया हूं, मैं तो देश हित के लिए हो गया हूं, ऐसे शब्द थे सर। लेकिन पुलिसिंग में आप देखते आ रहे हैं कि अब पुलिसिंग जो है वो कहीं ना कहीं आंकड़ों के ऊपर बनकर रह गई है। मतलब जिस थाना प्रभारी का एक बड़ा वो रहता है कि हमने शराब पकड़ ली, जुआ पकड़ लिया, ऐसे तमाम अपराधियों पर एक आंकड़ों का रूप दिया जाता है। तो शायद इसी को लेकर के अधीनस्थ कर्मचारी अपना एक पूरा जो पुलिसिंग है उसमें लग जाते हैं और ऊपर बैठा हुआ आधे अधिकारी भी सिर्फ इन्हीं को शायद सुनना चाहते हैं।
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं। अभी क्या है कि चारों तरफ जो देखेंगे तो क्राइम का माहौल है। हम देखेंगे कि बहुत सारा जुआ, बहुत सारा सट्टा, बहुत सारे हथियार, इन सब में हमारे जो कानून है उसमें बने हुए हैं, माइनर एक्ट बने हुए हैं जिनके तहत पुलिस कार्रवाई करती है। मैं तो मेरा जो पर्सनल मानना है कि जिस दिन ये कार्रवाइयाँ जीरो हो जाएंगी, जैसे अभी हम क्या जानते हैं कि जैसे किसी थाना प्रभारी ने जुए में कार्रवाई अच्छी की है, किसी ने सट्टे में कार्रवाई अच्छी की है, किसी ने आर्म्स एक्ट में कार्रवाई की है अच्छी, किसी ने आपके मादक पदार्थों में कार्रवाई अच्छी की है, उसके आंकड़े बहुत अच्छे हैं, तो हम उसको बहुत अच्छा मानते हैं। लेकिन वो समाज के हिसाब से अच्छा नहीं है। समाज के हिसाब से कब अच्छा होगा? जब ये कार्रवाइयाँ शून्य हो जाएंगी, जब कहीं भी किसी भी थाने में ना मादक पदार्थों में कार्रवाई होगी। कार्रवाई ना होने से मतलब मेरा ये नहीं है कि वहाँ हो ही नहीं, वहाँ जुआ हो ही नहीं रहा है, वहाँ सट्टा हो ही नहीं रहा है, वहाँ पे कहीं हथियारों की अवैध तस्करी हो ही नहीं रही है। तब ये परिस्थितियाँ निर्मित हो जाएंगी, तब हमारा समाज सुरक्षित होगा और उस थाना प्रभारी को बेहतर माना जाएगा जहाँ ये कार्रवाइयाँ बिल्कुल नहीं होंगी। मतलब ये जो अवैध जो काम है वो बिल्कुल नहीं होंगे, तब हम इस समाज को मानेंगे कि अब ये समाज हमारा सुरक्षित है।
समाज सुरक्षित है, लेकिन समाज में सुरक्षा के साथ साथ एक सुरक्षित और का जो भाव है वो हम देखते आ रहे हैं। कहीं ना कहीं कुछ हमारी ही ऐसी लापरवाहियां होती है जिसके चलते हम या तो ठगी का शिकार होते हैं या अपराध का शिकार होते हैं। पुलिस हमेशा आपकी सेवा के लिए है। जनता का पुलिस से भय एक कब हटे, लेकिन समावेश बना रहे, भय उनको हो जो अपराधी हो। सर, अगर हम बात करें पुलिस लाइन की और खासकर Indore पुलिस लाइन की, तो पुलिस लाइन में भी जो डिसिप्लिन है कहीं जवानों को लेकर के, जो जब शुरुआती दौर से वो थाने के तरफ रुख मोड़ते हैं तो ये कैसा पूरा रहता है? कई बार कुछ हताश भी हो जाते होंगे कि अब पुलिसिंग नहीं करना, ये हमने कुछ सोच के और आए थे।
नहीं, ऐसा नहीं है। बेसिकली जब लोग पुलिस में भर्ती होते हैं तो पूरा वो मन बना के ही पुलिस में आते हैं, और जब पुलिस में आते हैं तो मैं तो इतना कहना चाहूँगा, अगर आप पुलिसिंग करना है आपको, पुलिस ही एक ऐसा जॉब है। आपको एक चीज़ बताता हूँ कि हम लोग, आप Indore में थे उस समय, और Indore में जब कोविड था, कोविड में बहुत सारे लोग समाज सेवी आगे आकर के गरीबों को भोजन करा रहे थे, जो प्रवासी मजदूर निकल रहे थे उनको चप्पलें भी दे रहे थे। ये सारे के सारे जो लोग थे वो समाज सेवा में लगे हुए थे, ठीक है। लेकिन इसके दूसरे तरफ देखेंगे पुलिस, पुलिस एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहां पर समाज सेवा के साथ साथ आपकी जो नौकरी है, जो जॉब है, उसके साथ साथ आप समाज सेवा भी कर पा रहे हैं। जैसे आप लोगों ने देखा कि हम लोग उस समय कई जो क्षेत्र थे उनको प्रतिबंधित किया गया था, वहाँ से लोग वाग निकलेंगे नहीं, इससे ये वायरस फैल नहीं पाए, कहीं भीड़ इकट्ठा नहीं हो। तो ये भी एक पुलिस जो थी जो इन चीज़ों को प्रभावी रूप से करवा रही थी, तो वो अपनी नौकरी के साथ साथ में वो भी एक सेवा थी। तो केवल पुलिस डिपार्टमेंट ऐसा जॉब है जिसमें आप नौकरी के साथ साथ में, आपके जॉब के साथ साथ में आप लोगों की सेवा भी कर रहे होते हैं कहीं ना कहीं।
वाकई पुलिस सेवा के लिए है। अगर हम जिम्मेदारियों की बात करें, जिम्मेदारियों को समझे, तो जहां हम अपने परिवार के साथ वो हर पर्व मनाते हैं, लेकिन उस दौरान हमारे पुलिसकर्मी हमारी सुरक्षा के लिए हम पर्व को शांति से हमारे परिवार के साथ खुशी से बना सके, इसके लिए वो सड़कों पर और मैदान में नजर आते हैं। लेकिन क्या आप लोग शायद पुलिस की पुलिसिंग से वाकिफ होंगे, लेकिन पुलिस विभाग सदैव जनता के हित के लिए है। लेकिन लोगों को भी ये समझना होगा कि कैसे हम इनसे अपराधों से बच सकें। पुलिस हमारे लिए रात दिन निरंतर मेहनत करती आई है। सर, आपने काफ़ी जो जानकारियां दी वो पुलिस विभाग के लिए कि पुलिस किस तरह से काम करती है और कितना पुलिस करती आई है, और आपने तमाम वो जानकारी हमारे साथ साझा करी, और हम भी लोगों को कहेंगे कि सतर्क रहें और सुरक्षित रहें और पुलिस का साथ दें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारा इस शो पर आने के लिए। तो बने रहे ऐसे ही एक खास शख्सियतों के साथ रूबरू होने में और चर्चाओं के साथ उनके जीवन के उतार चढ़ाव के साथ साथ उनकी जो मूलभूत जो उनकी सेवाएं जो आज वो प्रशासनिक विभाग में दे रहे हैं, पुलिसिंग में दे रहे हैं, ऐसी ही जानकारी के साथ धन्यवाद।